Arvind Kejriwal ऐसे नेता हैं जो सरासर झूठ बोलते हैं और वो भी प्रेस कॉन्फ्रेंस करके। दिल्ली के बजट में महिलाओं को पंद्रह सौ रुपए महीना देने का प्रावधान किया गया, दो हज़ार करोड़ का बजट भी तय कर दिया, लेकिन एक धेला भी नहीं दिया। अब इससे आगे बढ़कर उन्होंने बुजुर्ग को पेंशन देने का बड़ा वादा कर दिया। दिल्ली में पहले से बुजुर्गों को पेंशन दी जाती थी, लेकिन Kejriwal की सरकार ने ही उसे बंद कर दिया था। अब चुनाव करीब आने के बाद पांच लाख से अधिक बुजुर्गों को इक्कीस सौ पचास हर महीने देने का वादा किया गया। गजब ये कि इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने ये भी कह डाला कि अब, अब तक दस हजार बुजुर्गों के आवेदन भी आ चुके हैं। सवाल ये कि जब घोषणा की नहीं गई तब बुजुर्गों ने किस बात के लिए आवेदन किया था? मतलब साफ है कि आवेदन वाले मामले में Kejriwal सरासर झूठ बोल रहे हैं। Kejriwal के झूठ बोलने की आदत को लेकर राज्यसभा सांसद Swati Maliwal ने आम आदमी पार्टी की सरकार और खासतौर से Kejriwal पर करारा हमला बोला। वे लगातार दिल्ली के अलग अलग हिस्सों का दौरा कर रही हैं और वहां की जमीनी हकीकत को दर्शाते हुए दिल्ली सरकार और आम आदमी पार्टी के राष्ट्रीय संयोजक Arvind Kejriwal पर सवाल खड़े कर रही हैं। इसी कड़ी में अब उन्होंने बुराड़ी इलाके में खराब सड़कों की गंदगी को लेकर Kejriwal और आतिशी पर निशाना साधा। उन पर प्रेस कॉन्फ्रेंस कर झूठ बोलने का आरोप लगाया और एक आतिशी को बड़ा चैलेंज भी दे दिया। दरअसल हाल ही में उन्होंने बुराड़ी इलाके का दौरा किया था, जहां जगह जगह सड़क खराब पड़ी है, सड़कों पर जमा पानी, रुकी नालियों को देख उन्होंने दिल्ली सरकार पर जमकर हमला बोला। उन्होंने कहा कि मैं दिल्ली के मुख्यमंत्री को चैलेंज करती हूं कि वो वहां आए और लोगों के हालात देखें। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर एक वीडियो शेयर करते हुए कहा कि दिल्ली के बुराड़ी का नर्क से बुरा हाल है। बुराड़ी इलाके के लोगों ने अपने क्षेत्र का हाल देखने के लिए बुलाया था। यहाँ लाखों पूर्वांचली रहते हैं। जरा एक बार यहाँ की हालत देखिए। सड़कें बुरे हाल में हैं, गलियों में बदबूदार पानी भरा है, जगह जगह कूड़े के ढेर लगे हैं, लोगों की जिंदगी बेहद मुश्किल हुई है। उन्होंने आगे कहा, यहाँ किस दिन आओगे? प्रेस कॉन्फ्रेंस करके झूठ बोलते हो कि पूरी दिल्ली को चमका दिया है, ये हाल कब ठीक होगा? ये पहली बार नहीं जब Swati Maliwal इस तरह से दिल्ली के हालातों को लेकर दिल्ली सरकार पर निशाना साध रही हूं। कुछ दिन पहले उन्होंने दिल्ली के सागपुर इलाके के दौरे के बाद वीडियो शेयर करते हुए कहा था कि टूटी फूटी सड़कें, कूड़े के ढेर, नल से काला गंदा पानी आता है, टैंकर वाले पानी बेचते हैं। उन्होंने कहा था कि सागरपुर की जनता जिस बदहाली में जीने को मजबूर है वो बेहद दुखद और शर्मनाक है। जनता के मन में नाराजगी है। आतिशी यहाँ कब आएंगी आप बताएं। हर रोज प्रेस कॉन्फ्रेंस करके ही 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 करने में कुछ नहीं होता, कुछ काम भी कर लिया करो। Bureau report, news of India.